राम राम सभी को शाम एमबोडी ट्रेनिंग सेंटर में आप सभी का स्वागत है मैं आप लोगों के साथ मशीन को कैसे ओन करना है और क्या-क्या चीजी ध्यान में रखनी है मशीन को ओन करते टाइम और मशीन के रेट के बारे में आपके साथ मैं डिस्कॉशन कर चुकी हूँ आज की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगी कि ये मशीन में फिनिशिंग कितनी है क्या इसका वर्क रहता है कैसे इसका वर्क रहता है फिनिशिंग तो आप जैसा कि देख पा रहे हैं मैंने आपको बिल्कुल नस्थीक से दिखा दिया है मशिन को चलते हुए भी मैं आपको दिखा रही हूँ तो फिनिशिंग में कोई कमी नहीं है बहुत अच्छी फिनिशिंग रहती है यह देखिए यह अभी अपने सिंगल थ्रेड का जो काम था फर्स्ट थ्रेड का जो वर्क था वो इसने कम्प्लीट कर दिया है और यह स्टॉप होगी है सेकिंड थ्रेड पे चली गई है तो यह फुली ओटोमेटिक मेशिन रहती है उशा जैनोमी मेमरी क्राफ्ट 550E यह दो मोडल में रहेगी एक मोडल रहेगा इसका 450E और सेकिंड मोडल रहेगा 550E दोनों ही मोडल बैस्ट रहते हैं नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको दोनों मोडल में क्या डिफरेंस रहता है वो बताऊंगी और किस परपस से कौन सी मशीन आप परचेस कर सकते हैं वो चीज़े मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगी जैसे मैंने आपको दिखाया कि मशीन अपने थ्रेड का वक कंप्लीट करके आटोमेटिक स्टॉप हो जाती है रुख जाती है यह अपना वक कर रही है इसमें आपको टाइमिंग बगएरा फ्रेम का साइज बगएरा डिजाइन का साइज आपको सब मिलेगा यह आप जैसा देख सकते हैं कि यह साथ बाई बारा का डिजाइन बनेगा रेडी होगा छे कलर है इसमें 87 मिनट्स का यह रहता है 87 मिनट्स का यह रहता है इसमें भी आपको बताया हुआ है छे बाई दस का यह डिजाइन बनेगा तीन कलर में है और साथ मिनट्स का यह बैंडिंग है बाकी हमने यह कम्प्लीट कर दिया complete ये 57 minutes का था अभी सिरुफ 7 minutes का रहता है fully automatic machine रहती है आपको सिरुफ suit के उपर mark करके आपको frame लगा के machine के साथ attach करना है machine को command देनी है उसके बाद complete work machine खुद से करेगी बहुत अच्छी machine रहती है कोई दिक्कत नहीं होती machine को handle करने में अगर आप नए हैं तो भी आप machine को handy कर सकते हैं थोड़ा सा अगर आपको कोई guide करने वाला है तब easily इससे work कर पाएंगे और finishing भी बहुत अच्छी रहती है machine की जैसा कि आप देख पा रहे हैं next video किस topic के regarding मैं आपके लिए लेके आऊ comment करके जरूर बताईएगा और आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी वो भी हमें comment कीजिएगा और अगर आप लोग channel के साथ नए हैं first time channel से जुढ रहे हैं first time video देख रहे हैं तो आप लोगों से request है कि channel को subscribe जरूर कीजिएगा और वीडियो को like share जरूर कीजिएगा राम राम सभी को